अध्या 21 वैश्वी करण और मैंने एक कमपास बॉक्स खरीदा देखते हैं यह किस देश में बना है अ इसमें तो किसी दूसरे देश का नाम लिखा हुआ है मतलब हम उन वस्तों का भी प्रयोख कर रहे हैं जो दूसरे देशों में बनी हुई है तो फिर ये स्कंपॉस बॉक्स हमारे देश में कैसे आया? सोचे तो बच्चो आपने देखा कि हम केवल उन्हीं वस्तों का प्रयोग नहीं कर रहे हैं जो हमारे देश में बनी हैं बलकि हम कई उन्वस्तों का प्रयोग भी कर रहे हैं जो दूसरे देशों में बनी हैं। यही नहीं हमारे देश के युवा वर्ग विदेशों में नौकरी कर रहे हैं। तो ऐसे कई कारण हैं जिनके कारण विश्व के सभी देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यही वै आजकल तो इंटरनेट के जरिये दुनिया भर की चीज़ों के बारे में तुरंत पता चल जाता है दूसरा हमारे खान पान में कुछ दूसरे देशों के वेंजनों का समावेश होने लगा है जैसे पिज्जा बर्गर, नूडल्स, चाउमिन, आदी हम इन खादे पदार्थों के विज्जापन टीवी पर देखते हैं बहुत से देशों के मरीज इलाज के लिए भारत आते हैं क्योंकि अन्य देशों की अपेक्षा हमारे यहां तुलनात्मक रूप से बहतर और सस्ता इलाज संभव है विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के सिलसले में दूसरे देशों की सिक्षा संस्थानों या विश्विद्यालों में अध्यन हेतु आना जाना करते हैं एक अनुवान के मुताबिक पढ़ाई के लिए भारत से प्रतिवर्ष विदेश जाने वाले विध्यार्थियों के संख्या धाई से तेन लाग बताई जाती है। एसे दर्शनी स्थल हैं जहां लोगों का आना जाना लगा रहता है। इसी प्रकार हमारे देश के लोग परिटन के सिलसिले में इंडोनेशिया, मलाया, थाईलेंड, आधी देशों की यात्राएं करते हैं। तो उन्हें नौकरी हासिल हो जाएगी। इसी अपेक्षा में वे अन्य कई भाषा हैं जैसे चीनी आदी भी सीख रहे हैं। इसके अलावा आपने कुछ विदेशी संगीत भी सुना होगा जो युवाओं में अधिक लोग प्रिये हैं। झालावा जाएगी। झालावागी।